जो लोग इस वीडियो को देखने के बाद में चैनल को सबस्ट्रेप नहीं करते हैं, वो तीन दीन में गायब हो जाते हैं। आज मैं आप सिभी के लिए लिखर आया हूँ Playing With a Dolls मूवी जो कि ये ठिलOR होरो मूवी है और ये सलेशर अडर्ड के टिगरी में प्याती है। वियसे तो इस मूवी के टोटल चार पार्ट है और आज मैं पहले पार्ट प्लेइंग विडियो को उइस वीडियो को पसंद करें तो अब ज़ना टाइम इस नहीं करते हुए आगे बढ़ते हैं मोवी की शुरुआत में हमें एक पुलिस ओफिसर और एक गार्ड के बीच में लड़ाई दिखाई जा रही थी इधर दूसरे तरफ उस भागतूई लड़की के पेट में चोटाती है जहांसे खून भी निकल रहा था लेकिन फिर भी वो लड़की किसी तरह से उस किलर से बच्ट कर भाग रही थी किलर भी उसके पीछे आरम से आ रहा था क्योंकि किलर को पता था कि लड़की कितना भी भाग ले उसे बचकर नहीं जा पाईगी और आखिर कर वो किलर उस लड़की को पकड़ी लेता है लड़की रोते हुए उसे चोड़ने को बोलती है लेकिन किलर उसे मार कर ब्योश कर देता है वो लड़की जब चिल्दी तो उसकी आवाज दूसरी तर फिलर्ट रहें पुलिस ओफिसर और उस गाट को सुनाई देती है पुलिस ओफिसर केता है कि अगर हमने कुछ नहीं किया तो अकली बारी हमारी होगी वो गाट उस पुलिस ओफिसर के बाद को इनोर करके फिर से उस से लड़ने लगता है जिस कारण से पुलिस ओफिसर को जान बूच के उस गाट को गोली मारने पड़ती है गोली की आवाज वहाज से कुछ दूर एक दूसरे ओफिसर को सुनाई पड़ती है और वो अपने बॉस को कोल करके गोली की आवास के बारे में पताता है उसका बॉस उस गार्ड को गेता है कि कोई भी बाहर का इंसान हो उसे गोली मार दे और गार्ड उस पलिस ओफिसर को दूर से ही गोली मार देता है लेकिन उसे ये नहीं पता था कि वो पुलिस ओफिसर मरा है या नहीं दूसरी तरफ उस लड़की को उस किलर ने एक पेड़ में काटे वले तारों से उर रस्यों से बांद कर रखा वा था वो लड़की जब हूश में आती है तो खुद को इसे बंदा हुआ देखकर बहुत ज़्यादा रोने लगती है उस जंगल में हर जगे केमरा लगे हुए थे और वो एक बहुत अमीर आदमी था और उसे लड़की को तलबतावा देखकर बहुत मज़ाता था और तब भी घर का मकान मालिक आता है और वो सिंडी से उस घर का रेंट मांगता है और सिंडी के पास में जो आखरी पेसे थे वो उस मकान मालिक को दे देती है लेकिन अभी भी उस मकान मालिक के पेसे बाकी थे और इसलिए वो मकान मालिक सिंडी को अपने साथ में इंटिमे जाती है तो वो ये देखती है कि उसके घर के दर्वाजे पर कोई एक बॉक्स वोड़कर गया हुआ है उस बॉक्स में एक कार की चावी थी और सिंडी को जॉब ओफर का कॉल आया हुआ था सिंडी को कोई प्रॉब्लम न हो तो उसी कार में जाती है तो बाहर उसका मकाम मलिक सिंडी को बाहर निकालने के लिए आया हुआ था और सिंडी उसका मकान मलिक शॉक्ट होकर उसे देखने लगता है सिंडी अपनी नई जॉब से बहुत ज़ादा खुश थी लेकिन जिसे जिसे रास्ता सुनसान जगह पर आ रहा था तो वो टेंशन में आ जाती है वो रास्ते में लकडी काट रहे एक आदमी से वहां की डारेक्शन पुछने के लिए बाहर आती है तो वो आदमी उसे बड़ी बुरी नजर से देखता है जिसे सिंडी भाब जाती है और वो ये भी जान गया था कि सिंडी अकेले उस जंगल के रास्ते में आई है सिंडी को वो आदमी ठीक नहीं लगता सिंडी को अपना काम समझा कर वो ओरत महां से चली जाती है और तब ही हम देखते हैं कि वही मास्क पहने हुए किलर घर के अंदर गुस राता और सिंडी को ये बात पता भी नहीं चलती सिंडी बहुत कुछ थी क्योंकि उसके पास अब नहीं जौप थी सिंडी के पास रहने के लिए जगे भी थी और उसके पास कुछ पेसे भी थे अचानक से उसके पास में घर, सिलरी और बहुत सारे नए कपड़े भी आ गए थे सिंडी एक के बाद एक नए कपड़े पहन रही थी और खुशी से डांस कर रही थी और killer घर में गुषख कर सिंडी के सभी हरकतों पर नज़र रख रहा था दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वही अमीर अदमी घर के अंदर लगे हुए केमरा से सिंडी पर नज़र रखे हुए था और ये घर उसी अमीर अदमी का था और सिंडी उसी अगली शिकार थी उसमें सिंडी को जॉब को लाज़ दिया ताकि वो उसे भी बाकी की लड़कियों की तरह तरपा-तरपा कर मार दे उस आदमी के पास में बहुत सारी बोटल्स थी जिसमें के human body के parts थे और बोटल को लड़कियों के नाम से भी रखा गया था वो आदमी एक बोटल में सिंडी के नाम का लेबल लगा देता है जिसका मितलब साफ था कि अगली बारी सिंडी के है और अब उस बोटल में सिंडी की body के parts जाने वाले है यहाँ पर हम दिखते है कि सिंडी बात्रों में नहाने जाती है और वो killer उसे मारने वाला था परावा जानवर था जो कि killer ने सिंडी को डराने के लिए रखा हुआ था फिर कुछ देर के बन में killer जब अपने घर पर जाता है तो उसका घर एक cannibal family का घर था वहाँ पर मरे हुए लोगों के कंकाल, हाथ पेर और उनकी body के parts हर जगे लटके हुए थे बोडी killer इतना ज़्यादा साइक हो था है कि वो किसी को बीना मारे नहीं रे पाता था क्यूंकि उसे लड़कियों को मारने में बहुत मचा आता था वो सिंडी को मारने के लिए भी तड़ा परा था लेकिन उसे उसलमीर आत्मी ने ऐसा करने के लिए रोका हुआ था पूरे कपने निकल के नाने जाती है और तबी वहाँ पर एक पुलिस उफ्री से मदद मागने के लिए आ जाता है वो उफ्री सयर पूषता है कि क्या उसके पास में कोई फोन या फिर महां से निकलने के लिए गाड़ी है लेकिन सिंडी के पास में कुछ भी नहीं था उसकी गाड़ी में भी पेट्रोल नहीं था उस पुलिस ओफिसर को बहुत ज़्यादा चोटे आई थी तो वो महीं पर ब्योश हो जाता है पुलिस ओफिसर को जब भोश आता है तो सिंडी ने उसके घाव पर पट्टे लगा दी थी और वो अमीर आत्मी पुलिस ओफिसर को अपने घर के केमराज में देख रहा था और इसलिए वो अपने आत्में को उसे मारने के लिए ओडर दे देता है पुलिस ओफिसर सिंडी को ये बोलता है कि वो यहाँ पर एक किलर को पकड़ने आया हुआ है जो कि बहुत बहर हैमी से महाँ पर आने वाले लड़कियों को मार डालता है ये किलर एक जेल से बखावा केदी है और जेंगल में चुपा हुआ है पुलिस ओफिसर थोड़ा हेरान भी था क्योंकि उस घर में कम्मिनिकेशन करने के लिए कोई भी फोन या फिर महाँ से निकलने के लिए कोई भी काड़ी नहीं थी तो सिंडी यहाँ पर अकेले केसे रह रही थी जो कि पपची में कुछ देर अंदर करने के लिए फेक जाता है वो उस ग्रेनेट को बाहर निकाल कर रख देता है और तबी उस अमीर आदमी के लोग उस पुलिस ओफिसर के ऊपर गोले चलाता है और घर के अंदर वो किलर भी सिंडी को मानने के लिए आ गया था सिंडी उससे भागने के लिए गर के बार चली जाती है और किलर भी उसके पीछे पीछे चला जाता है उसका शिकार करने के लिए वो सिंडी को पकड़ने के लिए जंगल के तरव भाग रहा था और सिंडी उस फ्लेज गिरनेट को उस किलर के उपर फेकती है जिससे की बड़ा धमाका होता है उस धमाके से सिंडी और किलर दोनों थोड़ी देर के लिए अंदे हो जाते हैं मतलब कि उन्हें ठीक से कुछ दिखाई नहीं दे रहा था सिंडी फिर भी वहाँ से भागती है लेकिन उसे कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा था तो वो एक पेड़ से टकरा कर भ्योश हो जाती है किलर वहाँ पर आता है और सिंडी को उठा कर कहीं ले जा रहा था और उसे एक लकड़ी के उपर पेड़ के बल लिटा देता है जिसके बाद में किलर कुछ इसा काम करने जा रहा था जिसके बाद में सिंडी भी महाँ से भाग जाती है दूसके लिए कार में भागता है क्योंकि उस पुलिस ओफिसर ने उसके सारे आदमें को माढ डा ला था वो जंगल के रास्ते भागता है वो जंगल के रास्ते में उसे सिंडी मिल जाती है सिंडी उसे किलर से बचाने के लिए मदद मांगती है और उसके साथ कार में बिटकर महा से निकल जाती है लेकिन सिंडी को यह नहीं पता था कि अलजाने में वो उसी आदमे से जा मिली है जिसने उसे जान बुच कर महा पर फसाया था ताकि वो उसका शिकार उस केलर से करवा सके और इसी के साथ में ये मूवी यही पर एंड हो जाती है दोस्तों मूवी आपको केसी लगी नीचे कमेंट करका ज़रू बताना और अगर आपका इस वीडियो पर रिस्पोंस अच्छा रहा तो मैं इसके बागे के पार्स भी एक्स्पिन करूंगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रू करिएगा और हम मिलेंगे अगले वीडियो में